बिहार में बहुत लोग को मैं देखता हूँ कि दलितों की सिर्फ़ बात करते हैं कि मैं दलितों के लिए लड़ता हूँ, मैं एससी-एसटी के लिए लड़ता हूँ, मैं क्या होता है कि ओबीसी के लिए लड़ता हूँ। लेकिन क्या होता है कि कोई आगे खुल के नहीं आ पाता है, वजह क्या है?
देखिए आज आज का एक बहुत बड़ा फैक्ट है ये कि जिस तरह से उत्पीड़न और शोषण पूरे देश में अनुसूचित जाति जनजाति पे हो रहा है, ये गलत है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो उसके लिए आवाज़ तो किसी को उठानी पड़ेगी ना।
उठा तो रहे हैं।
बिल्कुल, जैसे आपने कहा ना कि लोग कहते हैं कि दलितों के लिए, तो लोग बहुत सारे लोग कहते हैं लेकिन वो धरातल पर नहीं होता है।
हुँ। हुँ।
हम कोशिश करते हैं कि जो उत्पीड़न जो हो रहा है, जो शोषण हो रहा है, जहाँ तक वहाँ पहुँच के मामले की गंभीरता को देखते हुए उसको निष्पादन करने का, उसको ईजी करने का प्रयास करते हैं और जो पीड़ित होता है उसको न्याय दिलाने का पूरा पूरा प्रयास करते हैं और वही करना भी चाहिए। और आज जिस तरह से उत्पीड़न और शोषण देश में हो रहा है, ये पहले नहीं होता था।
हुँ।
पहले हत्याएँ नहीं होती थी, पहले होता था ठीक है, जाति सूचक बातें होती थी, बिल्कुल आज से नहीं, ये सदियों से हो रहा है, ये सदियों से हो रहा है कि लोगों की माइंड माइंडसेट जो है वो अभी तक चेंज नहीं कर पाई है। और आज पता नहीं क्या हो गया है कि इतना ज्यादा हो गया है, आज लोगों को मार दिया रहा है।
हुँ।
ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं।
बिल्कुल सर।
आपने जैसे अभी भरत मांझी का हो गया, राजस्थान में लड़के थे, शादियों का। आप आप देश के राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी पुष्कर में मंदिर में जाते हैं, उन्हें नहीं जाने दिया जाता है बहाना देकर के। मैडम मुर्मू दिल्ली में मंदिर जाती हैं, उनको टाइम का बहाना कर दिया जाता है। तो ये मानसिकता क्या है? यहाँ के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी जाते हैं मंदिर, तो मंदिर को धुलवाया जाता है, उसके बाद जब वहां से निकलते हैं तो, तो ये मानसिकता को चेंज होना चाहिए। आज देखिए, मैं आईआईटी में आईआईटी में शेड्यूल कास्ट के लड़के बच्चे बहुत सारे सुसाइड कर लिए।
हुँ।
क्यों? कि वहां पे इतना टॉर्मेंट किया जाता है उन लोग को, इतना उत्पीड़न शोषण किया जाता है कि बहुत सारे बच्चों ने वहां पे कर लिया है, सुसाइड कर लिया है। क्यों? आखिर वो बच्चे जो सुसाइड, जो उत्पीड़न और शोषण कर रहे हैं वो कहाँ से सीख के आ रहे हैं? छोटे छोटे बच्चे जो ट्वेल्थ पास करके जा रहे हैं आईआईटी में, उनका घर का माहौल ऐसे होगा ना, तो उसके पेरेंट्स जिम्मेदार हैं। तो पेरेंट्स को अपने आप को इवॉल्व करना पड़ेगा, जो सामाजिक समरसता आनी चाहिए समाज में, उसके लिए काम करना पड़ेगा, तभी आपका नेक्स्ट जनरेशन जो है, या जो अब या प्रेजेंट जनरेशन जो है, उसके दिमाग में वो सब चीजें नहीं जाएंगी।
प्रेज़ेंट की आपने बात किया सर, प्रेज़ेंट में बहुत सारे बिहार में अगर दलितों की बात कर दिया जाए, तो बिहार ही नहीं उत्तर प्रदेश में अगर देखा जाए, तो मायावती से लेके चंद्रशेखर आज़ाद, अभी क्या होता है कि यहाँ पर भी अ, गोल्डन दास जी हैं। आप इन लोगों में किसको सही समझते हैं?
तो मायावती जी की तो राजनीति अब एंड पर है, मुझे जो लगता है।
जो दलितों तो किसको किसको शुरुआत समझ रहे हैं?
चंद्रशेखर जी, चंद्रशेखर रावण जी का उदय हुआ है उत्तर प्रदेश में, अभी देखते हैं कहाँ तक वो जाते हैं।
हाँ। बिहार में।
आप बिहार में किसके बारे में बोल रहे हैं आप?
गोल्डन दास जी हैं, एक बड़ा चर्चा चलता है उनका।
नहीं नहीं नहीं,
हुँ। अगर बिहार में अगर मौका मिलता है उम, पासवान जी को मौका मिलता है तो पासवान जी के
जो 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 नहीं नहीं, किसी के बारे में वो कहना उचित नहीं है, लेकिन गोल्डन का जो जो हमने देखा है उसका क्रियाकलाप जो पिछले कुछ दिनों में देखा है, जैसे अभी ताजा घटना मुजफ्फरपुर में हुई थी, जिसके लिए रूपा के लिए जाके मैंने वहां काफी मेहनत किया और न्याय भी मिला उसे।
हुँ। हुँ। अभी वो वो भी तो रुपए के लिए गए थे।
उसी के हाँ मैं उसी पे आ रहा हूँ, वो भी रूपा के लिए गए थे, लेकिन वो तब गए जब पुलिस कार्रवाई कर रही थी, पुलिस अरेस्टिंग कर ली थी, उसके बाद जाकर के वो असंवैधानिक तरीके से वहाँ पे हल्ला गुल्ला और गाली गलौज करने लगे।
हाँ? हुँ।
जो पुलिस ऑफिसर जो ऑलरेडी जो काम कर रहे थे वहाँ पे, गिरफ्तारियाँ चालू हो गई थी, छापामारी हो रही थी, पीड़ित के परिवार को पीड़ित के परिवार को मुआवजा मिलना शुरू हो गया था, तब आप जाके वहाँ एक रकस, एक हंगामा क्रिएट करते हैं।
हुँ। हुँ।
तो मैं आपसे पूछता हूँ या जो मुझे लोग सुन रहे हैं उनसे पूछता हूँ कि कितना सही है ये? आज उसके बाद गोल्डन के बाद बहुत लोग करते हैं कि गोल्डन को छुड़ाना है, ये करना है, वो करना है।
देखिए उनके
I don't know what is going on, जो भी होता है वो ये कहाँ तक सही? मैं आपसे
अब सत्यता क्या है चूँकि प्रेज़ेंट आप थे और
नहीं, क्योंकि प्रेजेंट मैं उस केस को बहुत नजदीक से देख रहा था उसको, और जब तक वहाँ पे पूरी गिरफ्तारी नहीं हुई, जो जितने भी अभियुक्त थे उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई, जब तक पीड़ित को पूरा मुआवजा नहीं मिल गया, मैं उस केस में एकदम बहुत करीब से लगा हुआ था, तो मुझे हर पल का खबर मिलता था वो, क्योंकि सारे ऑफिसर्स मुझसे कनेक्टेड थे, सब बता रहे थे चीजें।
वही चीज़ है वही चीज़ है।
और उसी बीच में सारा जब एक्शन चल रहा था ये, तो ये जाकर इसने हंगामा किया, ये था।
हंगामा हाँ, लेकिन इनके इ इनके लोगों का कहना है कि हंगामा पुलिस वाले ने किया या फिर इनके और लोगों ने ऐसा मतलब सुनने में आया मैं मैं भी प्रेज़ेंट नहीं था ऐसे मतलब सुन के हो सकता था।
और एक यूपी का कोई लड़का आया था वो, तो देखिए वो भीड़ में भीड़ में भीड़ में भीड़ में दोनों तरफ से चीजें हो सकती है, ये इसमें मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, दोनों तरफ से चीजें हो सकती है, लेकिन वो करने का जरूरत ही नहीं था।
जी। हुँ। हुँ।
अगर आप वहां गए हैं तो सिर्फ लोकप्रियता के लिए वहां जाकर के हंगामा करना, बोलना, या अपनी भाषा को संयमित तरीके से नहीं रखना, अपनी बातों को संयम संयमित तरीके से नहीं रखना, मुझे लगता है कि वहां वो उसे थोड़ा सा उसे वो वो उसको चेंज करना चाहिए।
अच्छा।
सबको हक है राजनीति करने का, सबको हक है सोशल वर्क करने का, बिल्कुल गोल्डन दास को हक है कि वो जाए हर जगह, लोगों की लोगों की लोगों का प्रॉब्लम को समझे, उसको दूर करे, डेफिनेटली वो होना चाहिए, लेकिन उसका तरीका संवैधानिक होना चाहिए। अगर आप जाकर के एडमिनिस्ट्रेशन,
वो भी तो संविधान की बात करते हैं और सब बताया जाता है, ऐसा सुनने में आता है।
मतलब कौन सा संविधान में लिखता है कि लिख रहा है कि आप किसी जाके ऑफिसर को तू तराक कीजिए, तुम तराक कीजिए और उस पर आक्षेप लगाइए, गाली गलौज कीजिए, ये सही नहीं है। This is not right, ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए।
अच्छा।
आप क्योंकि आपको उसी ऑफिसर से उसी ऑफिसर से काम लेना है।
आप उनको सही मानते हैं? जो काम किए वो सही किया या गलत किया बस ये मैं जानना जहाँ पे वहाँ पे मुज़फ़्फ़रपुर की अगर बात कर रहे हैं वहाँ पे
किसको? आज गोल्डन दास पे एक नहीं बहुत सारे केसेस हुए हैं, और जो केसेस पूरे हुए हैं उसमें ये कहा जाता है कि और भी जगह जो केसेस है वो सब कनेक्ट कर दिया गया उन पर, क्योंकि और भी जगह उन्होंने सिमिलर तरीके से जाकर के हंगामा किया,
हुँ। हुँ। ये तो नहीं करना चाहिए ये तो नहीं करना चाहिए जो पहले थी फिर दोबारा।
क्योंकि वो वांटेड थे बहुत जगह, बहुत जगह केस उन पे हो रखा था, तो सब एक जगह क्लब कर दिया गया, कोई वहां पे केस बनाया नहीं गया, जो पहले से केसेस थे सबकी सुनवाई एक जगह शुरू हो गई।
अच्छा।
तो ये ऐसा क्यों हुआ कि लगातार इन पर केस हो रहा है?
हुँ।
ऐसा नहीं होना चाहिए ना, क्यों, आखिर क्या बात थी?
हुँ।
आपको राजनीति करने का पूरा हक है, आपको सोशल वर्क करने का पूरा हक है, आपको गरीब की आवाज बनने का पूरा हक है, लेकिन एक संविधान के दायरे में रह के संवैधानिक तरीके से आप जिस ऑफिसर से काम लेना है, अगर उसी ऑफिसर के साथ जाकर के गाली गलौज करेंगे या असंवैधानिक व्यवहार उसके साथ करेंगे, तो मैं आपसे या जो लोग मुझे सुन रहे हैं उनसे पूछना चाहूंगा कि ये कहां तक सही है? आप कीजिए, बिल्कुल आपको हक है, आप गरीबों की आवाज बनिए, आप वंचितों की आवाज बनिए, आप अनुसूचित जाति जनजाति की आवाज बनिए, लेकिन उसका एक तरीका होना चाहिए।
चलिए।
चलिए सर, आपने समय दिया, बड़ा अच्छा लगा। और आप लोग बताइएगा इनके बातों से कितना सहमत है, लेकिन हमें तो बहुत अच्छा लगा।
बहुत धन्यवाद आपका।
लीडर अब इनको हम कहें या फिर समाज सेवी, लेकिन लेकिन इनके बातों से जिस तरह से हमारी आज पहली मुलाकात रही, पहली मुलाकात में वाकई लगा कि जो समाज सेवी है सबको लेके चलना चाहिए। मैं किसी जाति धर्म की बात नहीं करता, किसी अ, ध, क्या होता है कि पूजा पाठ की बात नहीं करता, किसी हिंदू मुस्लिम की बात नहीं करता, और ना होनी चाहिए क्या नेताजी?
बिल्कुल।
तो अ, मैं आपसे यही चाहूँगा कि अगर सच में इनके वीडियो को आप देख रहे हैं और इनको कुछ मानते हैं तो आप कमेंट करके बताइए, जो भी गलतियां होंगा कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, बने रहे वीडियो के साथ। मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे थे JOSH Express। नमस्कार।